हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम क्लास सिक्स हिंदी की पुस्तक बालराम कथा का पार्ट नंबर तीन, दो वरदान पाठ को पढ़ेंगे। राजा दशरथ के मन में अब एक ही इच्छा बची थी, राम का राज्याभिषेक, उन्हें युवराज का पद देना। तो देखिए बच्चों, राज्याभिषेक का मतलब क्या होता है? जैसे कि अगर किसी को राजा बनाना है या युवराज बनाना है तो हम क्या करेंगे, उसको मुकुट पहनाते हैं। तो मुकुट पहनाने का जो बहुत बड़ा फंक्शन होता है उसको कहा जाता है राज्याभिषेक। तो राजा दशरथ चाहते थे कि वो राम को युवराज बनाए। युवराज का मतलब क्या होता है? जो राजा होता है उसका उत्तराधिकारी को युवराज कहा जाता है। जैसे कि अभी राजा कौन है? दशरथ है। लेकिन दशरथ के मरने के बाद में राजा कौन बनेगा? राम बनेंगे। लेकिन जब तक दशरथ हैं तब तक राम क्या रहेंगे? युवराज रहेंगे। अयोध्या लौटने के बाद से ही उन्होंने राम को राजकाज में शामिल करना शुरू कर दिया था। राम यह जिम्मेदारी अच्छी तरह निभा रहे थे। उनके विनम्रता, विद्वता और पराक्रम का लोहा सभी मानते थे। इसका मतलब ये हुआ कि जो राम थे वो बहुत ही ज़्यादा विनम्र थे, मतलब पोलाइट थे, विद्वान थे और पराक्रमी थे। पराक्रमी का मतलब होता है शक्तिशाली, बहादुर, और उनका लोहा सभी मानते थे। लोहा मानना एक मुहावरा होता है जिसका मतलब होता है कि सभी स्वीकार करते थे कि राम विनम्र है, विद्वान है और पराक्रमी है। प्रजा उनको चाहती थी। दशरथ के लिए तो वो प्राणों से प्यारे थे ही। दरबार में राम का सम्मान निरंतर बढ़ता जा रहा था। तो देखिए, दशरथ के तो राम फेवरेट थे ही, लेकिन दरबार में भी सब राम को बहुत चाहते थे। उनकी रेस्पेक्ट दरबार में डे बाय डे बढ़ती ही जा रही थी। राजा दशरथ वृद्ध हो चले थे। मुनि वशिष्ठ से विचार विमर्श के बाद एक दिन उन्होंने दरबार में कहा, मैंने लंबे समय तक राजकाज चलाया, जैसा बन पड़ा। जैसा बन पड़ेगा मतलब होता है कि मैंने अपने राजकाज को चलाने की पूरी कोशिश की, जितना मैं कर सकता था उतना मैंने किया। अब मेरे अंग शिथिल हो गए। शिथिल होने का मतलब होता है कमज़ोर होना। अब मैं जैसे जैसे बूढ़ा होता जा रहा हूँ, मैं कमज़ोर महसूस कर रहा हूँ, मैं वृद्ध हो चला हूँ। मैं चाहता हूँ कि यह कार्यभार राम को सौंप दूँ। अगर आप सब सहमत हो तो राम को युवराज का पद दे दिया जाए। अगर आपकी राय इससे भिन्न है तो मैं उस पर विचार करने को तैयार हूँ। सभा में तुमुल ध्वनि से राजा दशरथ के प्रस्ताव का स्वागत किया। तुमुल ध्वनि का मतलब होता है जोर जोर से। जैसे कि सभा में सारे लोग उपस्थित थे, उन्होंने कहा कि हमें किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, राम को युवराज का पद मिलना चाहिए, हम सब आपके साथ हैं। राम की जय जयकार होने लगी। दशरथ थोड़ी देर तक सुनते रहे संतोष के साथ। उन्होंने कहा, शुभ काम में देरी नहीं होनी चाहिए। मेरी इच्छा है कि राम का राज्याभिषेक कल सुबह कर दिया जाए। यह समाचार पलक झपकते पूरे नगर में फैल गया। हर जगह बस यही चर्चा थी। राज्याभिषेक की तैयारी शुरू हो गई। तो देखिए बच्चों, जब दशरथ ने देखा कि सभा में उपस्थित सभी लोग राम की जय जयकार कर रहे हैं, किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, तो फिर दशरथ ने डिसाइड किया कि हम कल सुबह राम का राज्याभिषेक करेंगे। जब राम के राज्याभिषेक की बात हो रही थी तो भरत और शत्रुघ्न उस समय अयोध्या में नहीं थे। वह अपने नाना केकई राज के यहाँ गए हुए थे। भरत जब भी अयोध्या लौटने की बात करते, नाना उन्हें रोक लेते। भरत को अयोध्या की घटनाओं की सूचना नहीं थी कि वहाँ पे क्या हो रहा है और क्या नहीं। उन्हें अपने पिता के निर्णय के संबंध में नहीं पता था। यह जानकारी भी नहीं थी कि अगले दिन राम का राज्याभिषेक होने वाला है।
केकई से एक दिन में भरत और शत्रुघ्न का आना संभव नहीं था। इसका मतलब ये हुआ कि जब राज्याभिषेक का कार्यक्रम होगा तब वहाँ पे भरत और शत्रुघ्न अवेलेबल नहीं होंगे। राजा दशरथ ने इस संबंध में राम से चर्चा की, कहा कि भरत यहाँ नहीं है, पर मैं चाहता हूँ कि राज्याभिषेक का कार्यक्रम न रोका जाए। उन्होंने राम से कहा, जनता ने तुम्हें अपना राजा चुना है, तुम राजधर्म का पालन करना, कुल की मर्यादा की रक्षा अब तुम्हारे हाथ में। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे दशरथ राम को समझा रहे हैं कि तुम जनता के भी फेवरेट हो, जनता ने तुमको राजा चुन लिया है, तो तुमको क्या करना है कि जो तुम्हारा धर्म है, जो राजधर्म है, उसका पालन करना है। कुल की जो मर्यादा है, मतलब कि जो कुल के नियम कानून है, सबकी रक्षा अब तुम्हारे हाथ में है। राज्याभिषेक की तैयारी रानी केकई की दासी ने भी देखी, मंथरा ने। तो देखिए यहाँ पे किसकी बात की जा रही है, मंथरा की बात की जा रही है, जो कि कौन है, केकई की दासी थी। शुरू में उसे इस चहल पहल का कारण समझ में नहीं आया, उसने इसे कोई अन्य अनुष्ठान समझा। इतनी रौनक, ऐसी सजावट, ऐसा कुछ उसने अन्य अनुष्ठानों में नहीं देखा था। उसे अचंभा हुआ, मतलब कि वो शौक हो गई, इतना बड़ा फंक्शन तो उसने आज तक कभी देखा नहीं था। फिर उसने रानी कौशल्या की दासी से पूछा, उसे तब पता चला कि कल राम का राज्याभिषेक होने वाला है, यह उत्सव उसी के लिए। मंथरा जल भुन गई, राम का राज्याभिषेक उसे षड्यंत्र लगा केकई के विरुद्ध। तो देखिए जब मंथरा को पता चला कि राम का राज्याभिषेक होने वाला है तो उसको बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आया और उसे लगा कि केकई के अगेंस्ट कुछ ना कुछ षड्यंत्र किया जा रहा है, तभी राम का राज्याभिषेक किया जा रहा है। वह केकई की दासी थी बचपन से, केकई का हित उसके लिए सर्वोपरि था। तो यहाँ पे बात मंथरा की की जा रही है। तो जब केकई बहुत छोटी बच्ची थी तब से मंथरा उसकी दासी थी। तो मंथरा चाहती थी कि कभी भी केकई के साथ में कुछ बुरा नहीं होना चाहिए, वो हमेशा उसका हित चाहती थी। मंथरा उसे अपना हित मानती थी। वह केकई की मुँह लगी थी, मतलब कि जो केकई थी वो मंथरा के साथ में अपनी सारी बातें शेयर करती थी। रानी केकई भी उसे बहुत मानती थी। क्रोध से आग बबूला मंथरा रनिवास की ओर भागी। तो देखिए बच्चों, रनिवास का मतलब होता है कि महल में वो जगह जहाँ पर रानियां निवास करती हैं। तो क्रोध से मंथरा रनिवास की ओर भागी, सीधे केकई के कक्ष में वह हाफ रही थी। क्रोध से चेहरा लाल था, भागने के कारण सांस उखड़ रही थी। उसने रानी केकई को सोते हुए देखा। किसी तरह स्वयं को संभालते हुए मंथरा ने कहा, अरे मेरी मूर्ख रानी उठ, तेरे ऊपर भयानक विपदा आने वाली है, यह समय सोने का नहीं है, होश में आओ, विपत्ति का पहाड़ टूटे इससे पहले जाग जाओ। रानी केकई नींद से चौंक कर उठी। उन्हें मंथरा की बात समझ में नहीं आई। बात क्या है, तुम इतनी घबराई क्यों हो, सब कुशल तो है, उन्होंने पूछा। तो देखिए जब मंथरा ने देखा कि केकई सो रही है तो उसको लगा कि अरे कितनी बेवकूफ़ रानी है, इसके ऊपर इतनी बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है, राम को राज्याभिषेक होने वाले राम का, और ये आराम से सो रही है, इसको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है। तो बट केकई को तो कुछ पता ही नहीं था। उसने कहा कि तुम क्यों चिल्ला रही हो, क्यों घबराई हुई हो, ऐसी बात क्यों कर रही हो।
कैसा कुशल, कैसा मंगल, सब अमंगल होने वाला है। तुम्हारे सुखों का अंत। महाराज दशरथ ने कल राम का राज्याभिषेक करने का निर्णय लिया है, अब राम युवराज होंगे। तो केके कहती है, यह तो बहुत शुभ समाचार है। केके ने प्रसन्नता से अपने गले का हार उतारकर मंथरा को दे दिया। मैं बहुत प्रसन्न हूँ, राम युवराज पद के लिए हर तरह से योग्य है। रानी, तुम्हारी बुद्धि फिर गई है, मति मारी गई है। सवाल राम की योग्यता का नहीं है, राजा दशरथ के षड्यंत्र का है, तुम्हारे अधिकार छीनने का है। मंथरा ने हार दूर फेंकते हुए कहा, यह षड्यंत्र नहीं तो और क्या है? कल सुबह राज्याभिषेक है, भरत को जानबूझकर ननिहाल भेज दिया, समारोह के लिए बुलाया तक नहीं। जब केकई को पता चला कि कल सुबह राम का राज्याभिषेक है, उसको युवराज बनाया जाएगा, तो केकई को बहुत खुशी हुई, क्योंकि केकई राम को बहुत प्यार करती थी और वो जानती थी कि राम बहुत योग्य है, वो राजकाज को अच्छे से संभाल सकता है। तो उसने खुशी में आके मंथरा को अपने गले का हार दिया, लेकिन यहाँ पे मंथरा के दिमाग में खिचड़ी कुछ और पकड़ी थी। उसने कहा कि रानी, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, तुम्हारी बुद्धि फिर गई है, मती मारी गई है। यहाँ पे बात राम की योग्यता का नहीं है, बात यह है कि जो दशरथ का षड्यंत्र है, क्योंकि अगर वो राम का राज्याभिषेक करना चाहते तो भरत की उपस्थिति में भी कर सकते थे, लेकिन दशरथ ने ऐसा नहीं किया। उन्होंने क्या किया कि भरत को उसके ननिहाल भेजा। अब जब वो ननिहाल गया हुआ है तो वो राम का राज्याभिषेक कर रहे हैं। अब तुम बताओ कि ये षड्यंत्र नहीं है तो और क्या है। मंथरा की बात सुनने के बाद में केकई का स्वर उग्र हो गया। उन्होंने मंथरा को डांटते हुए कहा, राम के प्रति मेरा अगाध स्नेह है, वह मुझे माँ के समान मानते हैं। तुझे इसमें षड्यंत्र दिखाई देता है? इसमें षड्यंत्र नहीं है। राम के बाद भरत ही राजा बनेंगे, राज सर्वदा ज्येष्ठ पुत्र को ही मिलता है। तो देखिए, ये जो मंथरा फालतू की बातें कर रही थी, इनको सुन के केकई को गुस्सा आया और उसने मंथरा को डांटा कि ये फालतू बातें मत करो, ये किसी भी तरह का कोई षड्यंत्र नहीं है, क्योंकि हमेशा से ऐसा होता आया है कि जो बड़ा बेटा होता है वो ही राजा बनता है, इसमें षड्यंत्र किसी तरह का नहीं है। मंथरा पर इस फटकार का कोई प्रभाव नहीं हुआ, उसके लिए दशरथ का षड्यंत्र था। वह रानी केकई के पलंग पर बैठ गई, उनके बहुत निकट। केकई के चेहरे की ओर देखते उसने कहा, तुम बहुत भोली हो, नादान हो, तुम्हें आसन संकट नहीं दिखता, दुख की जगह प्रसन्नता होती है, इस बुद्धि पर किसी को भी तरस आएगा। अब मंथरा को समझ में आ गया कि ऐसे तो केकई को कुछ भी समझ में नहीं आएगा, तो वो क्या करती है कि वो केकई के पास में जाकर शांति से उसे बात करती है कि रानी, तुम बहुत भोली हो, बहुत सीधी हो, तुम्हें जो तुम्हारे ऊपर संकट आने वाला है वो दिख ही नहीं रहा है, तुम्हें दुखी होना चाहिए, लेकिन तुम तो खुश हो रही हो। समझो रानी, राम राजा बने तो तुम कौशल्या की दासी बन जाओगी, भरत राम के दास हो जाएंगे, वह राजा नहीं बनेंगे, राम के बाद अगला राजा राम का पुत्र होगा। तो वो समझाती है कि देखो, परंपरा चलती आ रही है कि राजा का बेटा ही राजा बनता है, वो कभी भी भरत को अपना राजा नहीं बनने देगा। अगर अगला राजा बनेगा तो वो राम का पुत्र बनेगा, भरत कभी भी राजा नहीं बन पाएगा।
अनर्थ को अर्थ समझने की मूर्खता मत करो। अनर्थ का मतलब होता है कि कुछ बुरा होने वाला है तो तुम बुरे होने वाले को अच्छा समझने की कोशिश मत करो। रानी, राम को राज मिला तो वे भरत को देश निकाला दे देंगे, वे भरत को दंड देंगे। इस तिरस्कार से भरत की रक्षा करो। रानी, कोई ऐसा उपाय करो कि राजगद्दी भरत को मिले और राम को जंगल भेज दिया जाए। तो यहाँ पर मंथरा केकई को पूरी तरीके से समझाने में लगी हुई है कि जो दशरथ ने फैसला लिया है वो आपके लिए और भरत के लिए दोनों के लिए ही गलत है, क्योंकि अगर राम युवराज बन जाते हैं तो आपको कौशल्या की गुलामी करनी पड़ेगी, उनकी हर बात माननी पड़ेगी और भरत को राम की गुलामी करनी पड़ेगी। और राम क्या करेगा, भरत को यहाँ से बाहर निकाल देगा, उनका अपमान करेगा। लेकिन आप इससे भरत को बचा सकती है। आप कुछ ऐसा उपाय निकालिए कि राम को तो क्या करें, जंगल भेज दिया जाए और भरत को यहाँ का राजा बना दिया जाए। तो देखिए बच्चों, आज की वीडियो में हमने दो वरदान का पार्ट वन को डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। आई होप ये चैप्टर आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करना है और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.